Hello everyone, welcome to Kitchen Tips. आज हम बनाने वाले हैं guava पिकल। इसे अमरूद या फिर पेरू का पिकल भी बोल सकते हैं। guava को इस तरह कट कर लेते हैं। पिकल बनाने के लिए हमें थोड़ा कच्चा ही guava चाहिए। अगर guava बहुत ज़्यादा पका हुआ रहे तो पिकल अच्छा नहीं बनेगा। अचार बनाने के लिए आप पिंक या फिर वाइट दोनों में से कोई भी अमरूद ले सकते हो। आप चाहे तो इसके सीड्स निकाल भी सकते हैं। मैंने इसके सीड्स ऐसे ही रहने दिए हैं, ये भी खाने के लिए अच्छे लगते हैं। अचार बनाने के लिए मैंने ली है थोड़ी सी दरदरी पिसी हुई मेथी और लिया है राई की दाल, इसे सरसों की दाल भी कहते हैं। साथ ही में मैंने लिया है थोड़ा सा जीरा पाउडर। मैंने कटे हुए अमरूद को एक बाउल में ले लिया है। अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम कर लेते हैं। तेल गरम होने के बाद मैंने इसमें दो लवंग ऐड की है। इसमें मैंने पीसे हुए मेथी के सीड्स ऐड किए हैं। उसी के साथ मैंने ऐड किया है राई के सीड्स यानी कि सरसों की दाल और जीरा पाउडर। एक छोटी चम्मच से हल्दी पाउडर, थोड़ा सा रेड chilli powder और टेस्ट के हिसाब से मैंने नमक ऐड किया है। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। थोड़ी देर इसे पका लेते हैं। अब गैस बंद करके इसे थोड़ी देर ऐसे ही घुमाते हैं। इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फ्राई किए हुए सारे मसालों को अब हम लोग guava के पीसेस में ऐड करेंगे। अब इसे इस तरह चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मेक श्योर कि मसाला guava के सारे पीसेस को लगना चाहिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसमें एक इंग्रेडिएंट ऐड किया है जिससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगेगा और वो है Rock salt. इसे भी अच्छी तरह मिला लेते हैं। guava पिकल को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। एक दिन के बाद guava के सारे पीसेस सारा मसाला एब्जॉर्ब कर लेंगे और तब ये पिकल बहुत टेस्टी लगेगा। Winter special with full of flavour ऐसा हम लोगों का tasty guava पिकल रेडी है। ऐसी ही और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.